नमस्कार साथियों, गुड इवनिंग, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल BROTHER'S CLASSES के अंदर। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे एक और बड़ी वैकेंसी के बारे में। काफ़ी दिनों से चर्चा में रही भारतीय डाक विभाग के अंतर्गत अंठानवे हज़ार पोस्टों के ऊपर ये वैकेंसी है निकली है और किस किस जिले में कितनी पोस्टें हैं, किस किस राज्य में कितनी पोस्टें हैं, उसके बारे में हम बात करेंगे। तो टोटल अंठानवे हज़ार पोस्टों पे भारतीय डाक विभाग के अंतर्गत ये भर्ती निकली है। तो इसके बारे में पूरी जानकारी देखें। इससे पहले आपसे निवेदन है कि चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर ले, ताकि भविष्य में आने वाली हर वैकेंसी की न्यूज़ अपडेट है वो आपको समय समय पर मिलती रहे। तो इसके अंतर्गत बात करते हैं दोस्तों, तो इसके अंतर्गत निम्न पदों पर जो है वैकेंसी निकली है। Postman की, मल्टीटास्किंग स्टाफ की, Mail Guard की टोटल अंठानवे हज़ार तिरासी पोस्टें हैं वो इसकी निकली हैं। इसके फॉर्म कब से स्टार्ट होंगे आगे बात करेंगे। तो उनसाठ हज़ार निन्यानवे पोस्टें हैं वो आपके Postman की है, सैंतीस हज़ार पाँच सौ उनचालीस पोस्टें हैं वो आपके मल्टीटास्किंग स्टाफ की MTS की, और Mail Guard की बात करें तो चौदह सौ पैंतालीस पोस्टें इसके अंतर्गत हैं। अब इसके फॉर्म फीस हैं उस सभी के बारे में हम बातें करेंगे। तो डाक विभाग के अंतर्गत सपना देख रहे युवाओं के लिए अच्छी खबर है कि Indian Post Office के करियर बनाने के लिए युवाओं के लिए एक शानदार मौका है। डाक विभाग ने अंठानवे हज़ार तिरासी पदों पर भर्ती का नोटिफिकेशन जारी किया है, जिसमें देश भर में तेईस सर्किलों में रिक्त पदों पर की जाएगी। तेईस राज्य के अंदर ये वैकेंसी है वो करवाई जाएगी और MTS, Mail Guard, Postman सहित विभिन्न पद इसमें शामिल किए गए हैं। तो इसकी अधिक जानकारी के लिए आप ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके भी विजिट कर सकते हैं। तो इसमें Postman है, इसमें क्वालिफिकेशन क्या चाहिए उसकी बात करते हैं। तो Postman में टेंथ प्लस ट्वेल्थ, ट्वेल्थ पास होना चाहिए, दसवीं और बारहवीं पास चाहिए। और MTS के लिए इसमें टेंथ और ट्वेल्थ दोनों pass plus must have basic computer skill होना चाहिए, कंप्यूटर का अच्छा नॉलेज है उसके पास होना चाहिए। Mail Guard है उसके लिए उसके पास भी must heavy basic computer skill है वो होना चाहिए और टेन प्लस टू होना चाहिए, कंप्यूटर का अच्छा ज्ञान होना चाहिए। जैसे अभी राजस्थान सरकार है वो RACIT निःशुल्क करा रही है तो वो भी आप कर लें। RACIT आपके पास होनी चाहिए, कंप्यूटर का अच्छा ज्ञान है वो आपके पास होना चाहिए। अब आगे बात करते हैं इसमें एज की, कि इसमें किस एज तक के हैं वो कैंडिडेट्स फॉर्म फिल कर सकते हैं। तो Indian Post Office 2022 के लिए न्यूनतम आयु है वो 18 वर्ष रखी गई है और अधिकतम आयु 27 वर्ष रखी गई है। इसके अलावा आरक्षित वर्गों को सरकार के नियमानुसार जो है आयु में छूट दी गई है। अब बात करते हैं इसकी जो फॉर्म है वो कब से स्टार्ट होंगे और इसके जो आगे की प्रोसेस है वो कब से चालू होगी। तो इसमें फॉर्म की बात करें तो आपके दिसंबर के अंतर्गत ये फॉर्म है वो आपके चालू होंगे। अभी फिक्स डेट आई नहीं है इसकी, और दिसंबर के अंदर इसके फॉर्म है वो चालू होंगे। और सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगी इसकी? Indian Post Office भर्ती 2022 के लिए अभ्यर्थी का चयन अंकों के आधार पर, डायरेक्ट मेरिट के आधार पर किया जाएगा। इसमें कोई लिखित परीक्षा आयोजित नहीं की जाएगी। इस भर्ती में आवेदकों का चयन टेन प्लस टू प्राप्त अंकों के आधार पर किया जाएगा। और अधिक जानकारी के लिए आप ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो ज़रूर चेक करें, Indian Post Office की वेबसाइट पे आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।